Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot 786। कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। आज हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की current feeling क्या है, वो क्या फील कर रहे हैं, ठीक है। जो भी सिचुएशन आती है वो मैं बताऊंगी आपको कि आपके पार्टनर जो हैं वो क्या फील कर रहे हैं, उनकी करंट एनर्जी क्या है, ठीक है। पूरा फोकस अपने पार्टनर पे कीजिए। जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। ज़रूरी नहीं कि सभी से रेजोनेट करें, है ना। ऑल साइन के लिए है डियर। जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you दिल से। डियर मैं आप लोगों के मैसेज पढ़ती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो भी प्रॉब्लम आपके लाइफ में चल रही है ना वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। हम यूनिवर्स से प्रे करेंगे आपके लिए कि आपके लाइफ में जो प्रॉब्लम है, जो दिक्कतें हैं वो बहुत जल्द ठीक हो जाए और आपके लाइफ अच्छे रास्ते पर आ जाए, ठीक है। आपकी लाइफ में जो प्रॉब्लम है, जो दिक्कतें हैं वो बहुत जल्द चली जाए। चलिए देख लेते हैं क्या कार्ड्स निकल कर आए हैं। टू ऑफ कप्स, बात नहीं हो रही है आप लोगों के बीच में? बोलिए क्यों भाई, आपके पार्टनर से आप बात नहीं कर रहे हैं, किस बात के लिए गुस्सा है बताइए ना। छोटी मोटी बातें तो चलती रहती है, कुछ छुपा लिया था उन्होंने आपसे? हाँ, लड़ाई झगड़े हुए हैं आप लोगों के बीच में, कुछ फाइट हुई है? हाँ, क्या है ये, क्या है आपके पार्टनर की एनर्जी डियर, क्या है? वो तो आपके साथ में सपने देख रहे हैं, फैमिली बनाना है, मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको। हाँ देख लीजिए, आपके लिए ही यहाँ पर जो चीज़ें हो रही है वो मैं क्लियर कर दूंगी। कार्ड की सिचुएशन मुझे समझ में आ गई, ये सारे लड़ाई झगड़े जो चीज़ें हो रही है, क्यों हो रही है और किसके लिए हो रही है, ठीक है। इसको हम यहाँ रख देते हैं, ठीक है डियर। चलिए कार्ड्स आपको दिख रहे हैं, कुछ मैसेज निकाल लेते हैं क्लियरिटी के लिए, फिर देखते हैं कि क्या आता है, ठीक है।
चलिए, इतने सारे ले लिए मैंने, ज़्यादा नहीं लेते हैं अपन। ओके, स्टेबिलिटी, वेट, चलिए मैं यहाँ रख देती हूँ। Stability, wait, surrender, sorry, dominating, confusion, regret, deep feelings, third party. Okay, third party का कार्ड भी निकला था, थर्ड पार्टी का भी कुछ है। मैनिफेस्टेशन डियर, मैनिफेस्टेशन का कार्ड है। Tower separation, love compare, love compare हुआ था डियर, यहाँ क्लियर तरीके से दिख रहा है। लव कंपेयर, एफर्ट, आप एफर्ट डालते रहे आपके पर्सन, स्टबर्न एनर्जी, क्वेश्चन, बहुत सारे सवाल हैं आपके पर्सन के मन में, ठीक है। कॉन्फिडेंट, मैं पहले मैसेज को क्लियर कर देती हूँ, फिर हमें कार्ड्स दिख पाएंगे। ओके डियर, चलिए इतने मैसेज निकले हैं मेरे पास में, मैसेज बता रहे हैं। पहला जो मैसेज है कॉन्फिडेंट, तो कहीं ना कहीं जो आपके पर्सन हैं, इनका अंदर का जो कॉन्फिडेंट था, इनके अंदर जो चीज़ें थी, वो मुझे ऐसा लग रहा है कि ख़त्म सा हो गया है। मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको, ठीक है, बहुत ज़्यादा मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं ये पर्सन। अगर ये जानते हैं ना तो ये मैनिफेस्टेशन करते हुए दिख रहे हैं, और अगर नहीं जानते हैं डियर तो ये जाने अनजाने आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। डीप फीलिंग्स, इनकी फीलिंग्स जो हैं अभी बहुत ज़्यादा हाई हो रही है आपके लिए। रिग्रेट, किस बात पर रिग्रेट है इसे हम देख लेंगे। डिसीजन, तो डिसीजन नहीं ले पाए आपके जो पर्सन थे, कौन सा डिसीजन लेना है, किसी बात को लेकर आपने इनसे कोई सवाल किया था, इस पर्सन ने शायद कोई डिसीजन नहीं लिया, आपको इस बात पर भी नाराजगी है। स्टबर्न, स्टबर्न पर्सन रहे हैं आपके जो पर्सन थे, बहुत ज़्यादा लव कंपेयर, लव कंपेयर करा गया है यहाँ पर, ऐसा लग रहा है आपके बीच में थर्ड पार्टी कुछ रही है, वहाँ पर ऐसा सिचुएशन दिख रहा है कि आपको और उनको कंपेयर किया गया है, ठीक है। एफर्ट, एफर्ट डालने की कोशिश कर रहे हैं अभी आपके जो पर्सन हैं। टावर सेपरेशन, आप लोगों के बीच में टावर आ गया है, ऐसा मोड़ आ गया है, ऐसा कि आप लोगों के बीच में बात नहीं हो रही है, सेपरेशन में चल रहे हैं। पर ये पर्सन सॉरी बोलना चाहते हैं डियर, आपसे बात करना चाहते हैं, सरेंडर कर रहे हैं गॉड पर सारी चीज़ें कि ये जो सिचुएशन है इनकी लाइफ से वो सही हो जाए, स्टेबिलिटी आ जाए। तो ये पर्सन चाह रहे हैं कि स्टेबिलिटी आ जाए आप लोगों के बीच में, इंतज़ार कर रहे हैं, वेट है इन्हें इस चीज़ का कि आप दोनों का जो रिश्ता है उसमें से कंफ्यूजन जो है वो कहीं ना कहीं चला जाए। डोमिनेटिंग, इनका जो नेचर, जो डोमिनेटिंग पर्सन थे ये, तो इन्होंने अपने नेचर को काफ़ी चेंज किया है, शायद इसलिए क्योंकि थर्ड पार्टी जो थी, ओके डियर, लास्ट कार्ड मुझे जो दिख रहा है, थर्ड पार्टी जो थी, शायद उन्होंने आपके पर्सन को कुछ ना कुछ ऐसा याद दिलाया है या कुछ ऐसा किया है कि आपके पर्सन को आपकी वैल्यू, आपका प्यार, आपकी चीज़ें समझ में आई है, इसीलिए तो वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं ना। चलिए कार्ड देख लिए हमने, मैसेज देख लिए। कार्ड क्या बता रहे हैं? Cancer, Scorpio, Pisces, okay dear, Aries, Leo, Sagittarius, okay ये ज़्यादा है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन कम है और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है। तो ये हमारे पास में कार्ड्स है। मैंने चारों साइन बता दिए, Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, ठीक है। तो ये साइन हमें दिख रहे हैं। अब आपको मैं बताऊं कि आपके जो पर्सन है इनकी एनर्जी की बात की जाए कि इनकी करंट फीलिंग्स क्या है, तो डियर अभी जिस भी कारण से ये पर्सन ने आपसे बात करना बंद की थी, आपके बीच में सेपरेशन आया था, आपके बीच में ब्रेकअप हुआ था, मैं आपको क्लियर कर दूं कि वो जो आपके पर्सन हैं आपके बारे में बहुत सोच रहे हैं, पता नहीं क्यों सोच रहे हैं। हम क्लैरिफाई करेंगे कि क्यों सोच रहे हैं उस चीज़ के बारे में भी। देखिए क्वीन ऑफ पेंटिकल से आपका प्यार, आपकी केयर, आपका लव, जो आप उनकी केयर करते थे, जो आप उनकी परवाह करते थे, वो सब उनको याद आ रहा है। उनको ऐसा लग रहा है जिस भी सिचुएशन में है, चाहे वो फैमिली वालों के पास चले गए हों आपको छोड़कर, या किसी भी फ्रेंड्स के साथ में चले गए हैं, या किसी भी पर्सन के पास में, अदर पर्सन के पास में आपको छोड़कर गए हैं, तो डियर वहाँ पर भी ये पर्सन खुश नहीं है। इन्हें ऐसा लग रहा है कि वहाँ इन्हें समझौता करना पड़ रहा है, ठीक है, समझौता करके रहना पड़ रहा है। इनकी एनर्जी इस तरह की दिख रही है, इनको समझने वाला कोई नहीं है वहाँ, ठीक है। इनको जो समझ सकता था ना वो सिर्फ आप थे। इनके प्यार को, इनके गुस्से को, इनके हर एक बात को जो समझने वाला इंसान था सिर्फ वो आप थे। इसीलिए ये पर्सन आपके प्यार को, आपके लव को, आपकी हर एक बात को याद कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को छुपा रहे हैं, हाइड कर रहे हैं। डियर इनके मन में जो चल रहा है ना वो आपसे बता तो नहीं सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के बीच में सेपरेशन, एक ऐसा सेपरेशन हो गया है कि आप लोगों के बीच में काफ़ी टाइम हो गया, मुझे ऐसा लग रहा है साल भर हो गया है, बातचीत बंद हो गई है। पर प्यार, आप इनसे प्यार बहुत करते हैं, पर आपके पर्सन का आपको ऐसा लगता है कि ये प्यार नहीं करते। अगर प्यार करते होते तो ये क्यों अपने किसी थर्ड पार्टी के पास जाते या क्यों अपनी फैमिली वालों के साथ में रहते। पर यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है किसी चीज़ में बंधे हैं, कोई तो ऐसी दिक्कत है इनके साथ में जहाँ ये डिसीजन नहीं ले पाते हैं, जहाँ इन्हें डिसीजन लेना होता है वहाँ ये पर्सन डिसीजन नहीं लेता है, अपने मन की करता है। और इसी कारण से इनके मन की करने से क्या होता है, इनकी लाइफ में ऑप्शन रह जाते हैं। ऑप्शंस, इतने सारे ऑप्शंस इन्होंने इकट्ठे कर लिए हैं कि ये क्लियर नहीं कर पाते हैं कि इनको करना क्या है। बहुत ज़्यादा इनको ऐसा लगता है कि ये मुझे धोखा दे रहा है, शायद कभी वो फील करते हैं कि यार मैंने किसी को धोखा दिया है। मतलब बहुत ज़्यादा सैडनेस वाली एनर्जी इनके आसपास घूमती रहती है, नेगेटिव चीज़ें, ठीक है।
आपसे नहीं बात हो पा रही है, आपसे मिल नहीं पा रहे हैं, आपके प्यार को मिस कर रहे हैं, उस कारण ये पर्सन जो है ना डियर, बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपकी तरफ, जाने अनजाने ही सही पर कर रहे हैं। इनका माइंडसेट जो है ना वो बार बार आपकी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है इस पर्सन को। देखिए यहाँ पर वॉन्ड्स के कितने कार्ड निकले हैं, फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, टेन ऑफ वॉन्ड है, है ना, और यहाँ से हमारे पास फोर ऑफ वॉन्ड है, सिक्स ऑफ वॉन्ड। तो ये बार बार शादी के दो कार्ड्स निकले हैं, तो ये बार बार अपने पुराने पास्ट, शादी, उन सब बातों के बारे में बहुत सोचते हैं कि कहाँ रिश्ता टूटा, किस बात से टूटा, मतलब इनको समझ नहीं आ रहा। मैंने कहा ना ओवर थिंकिंग, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग चल रही है इनके माइंड में। इन्होंने जो सिचुएशन ख़राब कर ली है ना, उस बारे में सोच सोच के बहुत परेशान हो रहे हैं डियर, बहुत ज़्यादा, ठीक है। दर्द, रात को नींद नहीं आ रही है इन्हें, बहुत ज़्यादा दर्द में है। और अगर ये कहीं भी फंसे हैं ना तो वहाँ पर इनकी सिचुएशन जो हो रही है, मैं आपको बता दूं, बर्डन फील कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, इनको क्लियरिटी नहीं मिल रही है। इनको ऐसा लग रहा है कि ये करे तो क्या करे, मतलब इस इंसान को कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे हैं। लड़ाई झगड़े, इनके लड़ाई झगड़े भी इतने हो रहे हैं, आप यकीन नहीं मानेंगे। जिस भी सिचुएशन में ये है, चाहे वो कोई भी हो, इनके मदर हो, फादर हो, या इनका फैमिली हो, फ्रेंड सर्कल क्यों ना हो, ये पर्सन वहाँ पर लड़ झगड़ रहे हैं क्योंकि इनका माइंडसेट जो है बिल्कुल ख़राब चल रहा है। इनको कुछ भी अच्छा नहीं है, क्योंकि देखिए सोर्ड्स की एनर्जी कितनी है, फोर ऑफ सोर्ड्स है। ये सोने जाते हैं तो सो नहीं पा रहे हैं, वहाँ पर इन्हें चुभन हो रही है। यहाँ पर फोर ऑफ सोर्ड्स है, जैसे कोई बिल्कुल शांत एक कमरे में, अकेले कमरे में बैठा बहुत कुछ सोच रहा है, ओवर थिंकिंग, ओवर थिंकिंग मतलब क्या है ये पर्सन, ये कभी-कभी सोचते हैं पास्ट के बारे में, ठीक है, कि इनका इतना अच्छा लाइफ था, इन्होंने क्यों डिसीजन गलत लिया, कहाँ फंस गया, बहुत सारी चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं। शायद इनको कोई कमिटमेंट देना है, बिल्कुल सॉलिड कमिटमेंट देना चाहते हैं। अब ये इस सिचुएशन से थक हार कर किसी ऐसे जो लोग अनमैरिड है, मैं बता दूं कि आपको एक सॉलिड कमिटमेंट देना चाहते हैं, प्रपोज करना चाहते हैं, कुछ ना कुछ बताना चाहते हैं। ये एक फैमिली देख रहे हैं आपके साथ में, है ना। इनका मन है कि ये आपके साथ में आगे लॉन्ग टाइम देखना चाह रहे हैं, पर इन्होंने जो स्थिति खराब कर दी, जो चीज़ें खराब कर दी है, अभी उसी चीज़ों में बर्डन फील कर रहे हैं, फंसे हुए हैं, निकल नहीं पा रहे हैं। क्लियर तरीके से दिख रहा है। शादी जो थी, फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। कुछ लोगों के लिए शादी ही इस रिश्ते में प्रॉब्लम बन गई, शादी को तोड़ दिया गया है। और जो लोग अनमेरिड थे उन लोगों के लिए मैं बता दूं कि शादी को लेकर कोई बात ऐसी रह गई, शायद ये पर्सन भाग निकले, तो वहाँ पर आप लोगों के बीच में सेपरेशन आ गया, विक्ट्री। अब ये कार्ड हमें बता रहा है कि ये पर्सन विक्ट्री चाह रहे हैं, अपने लाइफ में जीत हासिल करना चाहते हैं। इनका मन है कि मैं वापस वो सिचुएशन, है ना, पहले तो ये बंधे हुए थे, कहीं ना कहीं फंसे हुए थे, लेकिन अभी इनको विक्ट्री चाहिए। यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, टेन ऑफ पेंटिकल्स है। इस पर्सन को विक्ट्री चाहिए, आपको हासिल करना है कुछ भी करके, चाहे जो हो जाए। ये आपके साथ में लॉन्ग टाइम कनेक्शन देखते हैं। तो ये पर्सन को फील हो गया है कि ये जिस भी सिचुएशन में है वहाँ इन्हें समझने वाला कोई नहीं है, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो इनके जज्बातों को समझे, जो इनके प्यार को समझे। सिर्फ समझने वाला जो व्यक्ति था वो आप थे और आपको इन्होंने ठुकरा कर बहुत गलत किया है। आपसे बातें छुपाई, आपको धोखे में रखा। अब जहाँ पर भी ये फंस गए हैं डियर, जहाँ पर भी फंस गए हैं वहाँ से निकलने के लिए इन्हें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। इनको अभी वहाँ पर मैं बता दूं, देखिए टेन ऑफ वॉन्ड्स है, फाइव ऑफ वॉन्ड्स है, उस सिचुएशन से इस सिचुएशन में ये पर्सन आपके फंसे हैं। आजू बाजू बर्डन है, इतना सारा बर्डन है कि ये पर्सन निकले तो कैसे निकले। यहाँ अगर निकलने की कोशिश करते हैं तो इतना सारा लड़ाई झगड़ा होता है, वहाँ से कोशिश करते हैं उस साइड से तो बर्डन फील करते हैं, क्या करें क्या ना करें, कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। वो वाली हालत हो गई है इनकी कि इनका दिल जो है ना मुश्किल में पड़ गया है। वो सॉन्ग है ना, कोई तो बताए मुझको इसका हल हो मेरे बाय, एक तरफ मैं इससे प्यार करूं, एक तरफ मैं इससे प्यार करूं, कहाँ फंस गया है ना, ऐसा कुछ सॉन्ग है ना, मुझे सॉन्ग नहीं आते, ओके। तो वो कुछ था, तो उस तरह का मुझे सिचुएशन में ऐसा दिख रहा है कि ये जो पर्सन है ना डियर, अभी इनकी सिचुएशन इस तरह की दिख रही है। इनकी करंट एनर्जी की बात करें तो ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा करने वाले हैं और यहाँ मुझे कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है कि अभी ये बस सोचने वाले हैं, बहुत ज़्यादा सोचते दिख रहे हैं, आपके प्यार को तो मिस कर रहे हैं, ठीक है। आई होप रीडिंग आप लोगों को समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। अगर रीडिंग अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Bye bye.